मैं शेखर कपूर एक बार फिर लेके आ रहा हूं प्रधानमंत्री सीजन 2, न्यूज टेलीविजन इतिहास की सबसे बड़ी सीरीज।
बड़ी खबर हम जैसा कि लगातार आपको बता रहे हैं, greater noida में गौरव चंदेल की 6 जनवरी को जो हत्या हुई थी, उनकी कार तभी से गायब थी। उस कार को आज उत्तर प्रदेश पुलिस ने बरामद कर लिया है। बड़ा सुराग पुलिस के हाथ लगा है। हम ये भी आपको बता दें कि पुलिस का रवैया बहुत ढुलमुल था। ABP news ने मुहिम छेड़ी, उसके बाद तमाम बड़े आला अधिकारी गौरव चंदेल के घर पहुंचे थे। 6 जनवरी को गौरव चंदेल की हत्या हुई थी। पुलिस ने आश्वासन दिया था कि बहुत जल्द इस मामले को सुलझाया जाएगा। उनके परिवार का, उनकी पत्नी का यह आरोप था कि पुलिस इस मामले में ढिलाई बरत रही है। तो आज बड़ी खबर यह है कि गौरव चंदेल की ग्रे कलर की किया कार बरामद कर ली है पुलिस ने। एक बड़ा सुराग, अब इससे फिंगरप्रिंट्स लेकर पुलिस की जांच आगे बढ़ सकती है। गौरव चंदेल की हत्या से जुड़ी बड़ी खबर इस समय हम आपको बता रहे हैं। बड़ी खबर इस समय की हम आपको बता रहे हैं, ghaziabad के मसूरी थाना क्षेत्र से गौरव चंदेल की कार बरामद हो गई है। 6 जनवरी को गुरुग्राम से लौट रहे थे गौरव चंदेल। greater noida के नजदीक उनकी हत्या कर दी गई थी। तभी से उनकी कार, उनका मोबाइल, उनका बटुआ सब गायब था। पुलिस का कहना था कि लूट के मकसद से उनकी हत्या की गई। पुलिस के हाथ ये पहला सुराग, बड़ा सुराग लगा है। गौरव चंदेल की कार को बरामद कर लिया गया है। हम आपको ये भी बता दें कि गौरव चंदेल की कार अज्ञात खड़ी हुई मिली है। किसी ने पुलिस को फोन कर कर बताया कि हमारे घर के बाहर ये कार खड़ी हुई है। ये देखिए, ये तस्वीर अभी अभी हमें मिली है, हम आपको दिखा रहे हैं। UP 16 CL 0133 ये गाड़ी का नंबर, गौरव चंदेल के नाम पर रजिस्टर्ड थी ये गाड़ी, नोएडा उत्तर प्रदेश। तो ये हम आपको रजिस्ट्रेशन का कार्ड दिखा रहे हैं। गौरव चंदेल की कार है ये साबित हो गया है। अभी तक ये कयास लगाए जा रहे थे कि ग्रे कलर की जो किया मिली है वो गौरव चंदेल की है भी या नहीं, लेकिन ये दस्तावेज ये प्रूफ करता है कि ये कार गौरव चंदेल की ही है। हालांकि जो कार बरामद हुई है उस पर नंबर प्लेट नहीं है, लेकिन ये जो कागज चिपका हुआ है आप देख सकते हैं gaur city का, उस पर वही नंबर लिखा हुआ है जो रजिस्ट्रेशन के कागज पर लिखा हुआ है गौरव चंदेल के। विपिन तोमर ज्यादा जानकारी लिए हुए जुड़ रहे हैं। विपिन, ये रजिस्ट्रेशन का पेपर भी हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं और कार के ऊपर जो स्टिकर लगा हुआ है वो भी हम दिखा रहे हैं। उससे ये साफ है कि ये कार गौरव चंदेल की ही है।
जी बिल्कुल, देखिए इसी स्टिकर को लेकर ghaziabad के जो एसपी देहात नीरज जादौन, उन्होंने पुष्टि की थी कि ये गाड़ी गौरव चंदेल की है। यहाँ नोएडा के तमाम अधिकारी आ चुके हैं, इसके अलावा फॉरेंसिक टीम और डॉग स्क्वाड भी आ चुका है। सभी लोग बारीकी से छानबीन कर रहे हैं, लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही है कि गाड़ी मिल गई है, हत्यारोपी कब मिलेंगे। ईस्टर्न पेरिफेरल वे जो यहाँ से जहाँ गाड़ी मिली है महज कुछ दूरी पे है, वहाँ के टोल टैक्स पुलिस खंगाल रही है। पुलिस को आशंका है कि ये गाड़ी उसी रास्ते से आई है, उसी टोल टैक्स से आई है और पुलिस को ये लगता है कि गाड़ी के एक बार फुटेज मिलने के बाद बहुत आसानी हो जाएगी ये जानना कि किस समय ये लोग आए हैं, कहां से इन लोगों ने एंट्री ली थी ईस्टर्न पेरिफेरल वे पे। पुलिस का ये मानना है कि गाड़ी मिलने के बाद हत्यारोपी तक पहुंचने के लिए पुलिस को एक बहुत बड़ी कड़ी मिल गई है। जी
विपिन, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि मोबाइल फोन भी गौरव चंदेल का गायब था, उनका बटुआ भी गायब था, अब ये कार क्योंकि बरामद हो गई है, क्या वो कुछ सामान जो गायब था वो भी इस कार के भीतर मौजूद है या अभी कुछ जानकारी नहीं उस पर?
देखिए, जो फॉरेंसिक टीम है वो जस्ट अभी पहुंची है और उसने यहाँ छानबीन शुरू कर दी है। बहुत बारीकी से वो फिंगरप्रिंट्स वगैरह उठा रही है और उम्मीद है कि जो सामान था वो अगर मिला तो फॉरेंसिक टीम जरूर उसको साझा करेगी, शेयर करेगी। डॉग स्क्वाड भी यहाँ पे है और वो भी लगातार उस गाड़ी के आसपास उसको घुमाया जा रहा है और ये जानने की कोशिश की जा रही है कि इस गाड़ी को छोड़ने के बाद जो हत्यारोपी थे वो आखिर किस गाड़ी से यहाँ से गए। फॉरेंसिक टीम ने अपना मोर्चा संभाल लिया है और बहुत बारीकी से वो हर एक चीज को यहाँ पे फिलहाल खंगाल रही है, लेकिन अभी तक गौरव चंदेल का जो सामान लापता हुआ था वो अभी तक कुछ नहीं मिला है, अभी तक फिलहाल नहीं मिल पाया है। जी
विपिन, एक और बात जो पुलिस से शायद आपकी बात हुई हो, जिस जगह पर ये कार बरामद हुई है क्या वहां पर सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं? क्योंकि अगर बदमाशों ने गाड़ी वहां पर छोड़ी है तो हो सकता है कि उस सीसीटीवी में उनका कोई फुटेज हो। क्या पुलिस उस एंगल पर भी काम कर रही है?
जी बिल्कुल, देखिए जो ये इलाका है जहाँ पे गाड़ी छोड़ी गई है, ये आप कह सकते हैं कि एक देहात का इलाका है, बहुत इंटीरियर में लाके गाड़ी को छोड़ा गया है। यहाँ पे फिलहाल जो मैं भी देख पा रहा हूँ कि किसी घर पे सीसीटीवी नहीं दिख रहे हैं। ऐसी जगह गाड़ी को लाके छोड़ा गया है कि आसानी से किसी को ना पता चले या लोग ये सोचे कि कोई जानकार है वो अपनी गाड़ी यहाँ खड़ी करके चला गया है। लेकिन उस व्यक्ति का भी यहाँ धन्यवाद करना होगा जिसने पुलिस को सूचना दी और पुलिस उसके बाद जो है एक्टिव हुई है और लगातार अब छानबीन कर रही है। पुलिस को ये आशा है कि गौरव चंदेल हत्याकांड में गाड़ी मिलने के बाद उसके पास एक बहुत बड़ा सुराग है उन हत्यारों को खोज निकालने का।
लेकिन विपिन तोमर, कहीं ना कहीं पुलिस के ऊपर भी सवाल जरूर उठते हैं कि 6 जनवरी को ये हत्या हुई थी, आज 15 जनवरी हो गए और कार भी अगर बरामद हुई है तो किसी जो स्थानीय निवासी है उसकी फोन कॉल के बाद हुआ है। यानी जो पुलिस की जो बीट पुलिसिंग की बात कर रही थी यूपी पुलिस की, जगह जगह चौकियां बनी हुई हैं, बीट्स बनी हुई हैं, वो खोज नहीं पाई खुद। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो बड़ी खबर इस समय की हम आपको बता दें, ghaziabad के मसूरी थाना क्षेत्र में गौरव चंदेल की ग्रे कलर की किया कार बरामद हो गई है। 6 जनवरी को गौरव चंदेल की हत्या की गई थी, तभी से ये कार गायब थी। कार के साथ साथ उनका मोबाइल फोन, उनका बटुआ लूट के मकसद से इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया था, ऐसा पुलिस का कहना है। और अब जब ये कार बरामद हो गई है तो उम्मीद की जा सकती है कि गौरव चंदेल के हत्यारे भी जल्दी पुलिस गिरफ्त में आएंगे।
तो ये तीन तस्वीरें आपके सामने, और अभी तक सुबह से ये लग रहा था कि पता नहीं ये कार गौरव चंदेल की है भी कि ये नहीं, लेकिन अब ये जो रजिस्ट्रेशन के पेपर सामने आए हैं और जो कार पे स्टिकर लगा है उससे ये साफ है कि ये कार गौरव चंदेल की है। उत्कर्ष सिंह भी ज्यादा जानकारी लिए हुए हमसे जुड़ रहे हैं। उत्कर्ष, क्या अपडेट आपके पास? कार तो बरामद हो गई है, बाकी का सामान जो गायब था?
शोभना, अभी बाकी के सामान के बारे में कोई जानकारी नहीं है। हालांकि जिस दिन गौरव चंदेल की हत्या हुई थी उनके पास 2 मोबाइल फोन, एक लैपटॉप और साथ ही साथ पर्स और ये गाड़ी गायब हुई थी। गाड़ी आज 9 दिन बाद ghaziabad की मसूरी थाना क्षेत्र में लावारिस हालत में मिली है। पुलिस 9 दिनों तक इस गाड़ी का पता नहीं लगा पाई। आखिरकार आज ये गाड़ी मिली है। परिवार ने भी इसकी पुष्टि कर दी है कि ये गौरव चंदेल की ही कार है। हालांकि सवाल अभी भी है कि हत्यारे कहाँ हैं। 9 दिन बीत गए, पुलिस हत्यारों तक नहीं पहुंच पाई। परिवार यही सवाल पूछ रहा है। शोभना,
उत्कर्ष, एक सवाल और पुलिस पर खड़ा होता है कि ये जो कार बरामद हुई है वो भी स्थानीय नागरिक ने, किसी स्थानीय निवासी ने पुलिस को फोन कर कर इत्तला दी। तो पुलिस जो ये दावा करती है कि लगातार हमारी पेट्रोलिंग चल रही है, हमने बीट्स में इलाके को बांटा हुआ है, चौकी चौकी के नीचे बीट्स होती हैं और उनके जो कांस्टेबल हेड कांस्टेबल्स होते हैं वो लगातार दौरा करते हैं, वो तो कहा जाए कि खोखला साबित होता है। स्थानीय निवासी ने जानकारी दी तब पुलिस को जाकर ये सुराग मिला।
बिल्कुल शोभना, पुलिस के सारे दावे, सारी हकीकत आज सामने आ गई है। जिस जगह ये कार बरामद हुई है वो कोई सुनसान इलाका नहीं है, वो रिहायशी इलाका है। बाकायदा एक कॉलोनी की गली में वो गाड़ी खड़ी मिली है। स्थानीय निवासियों ने फोन कर कर पुलिस को जानकारी दी। सवाल तो यही उठ रहा है कि पुलिस क्या कर रही है 9 दिनों से। गौरव चंदेल की लाश परिवार ढूंढता है, उनकी गाड़ी स्थानीय लोग ढूंढते हैं, फिर पुलिस कर क्या रही है? सवाल तो पुलिस की कार्रवाई पर भी उठ रहा है। शोभना।
बहुत बहुत धन्यवाद उत्कर्ष इस पूरी जानकारी के लिए। तो उत्तर प्रदेश पुलिस जिस तरह से इस मामले को हैंडल कर रही है, सवाल बड़े गंभीर खड़े होते हैं। 6 जनवरी को यह हत्याकांड हुआ था, आज 15 जनवरी हो गया है। हालांकि कार अब बरामद कर ली गई है, फॉरेंसिक की टीम भी मौके पर पहुंच गई है। हम आपको बता दें कि स्थानीय निवासी ने पुलिस को फोन कर कर इत्तला दी कि यहां पर एक अज्ञात कार कई दिनों से खड़ी हुई है। उसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और पता चला कि ये गौरव चंदेल की ही कार है और रजिस्ट्रेशन के जो पेपर हम आपको दिखा रहे हैं और गौरव चंदेल की कार के ऊपर जो स्टिकर लगा हुआ है, क्योंकि नंबर प्लेट नहीं थी, उससे ये साबित होता है कि ये कार गौरव चंदेल की ही है।